हलो बच्चो नमस्कार प्यारे बच्चो आज 11th किलास का चैप्टर नमबर 9 सिक्वेंस एंड सीरीज शुरू करने जा रहा हूँ जिसमें बच्चो आप कुछ टॉपिक पिछली किलास 10th में पढ़ चुके हों जिसमें से एक का नाम है AP, Arthematic Progression बच्चो, Arthematic Progression में आपने सीखा था कि जब भी कोई एक सीरीज होगी, उनके बीच का गैप क्या होगा, बराबर होगा और उनी से हम नए-नए Terms निकालेंगे, नए-नए Terms का Sum निकालेंगे, ये सारी चीज़ें हमने सीखे थी लेकिन इस बार आप एक AP तो सीखेंगे ही, यानि Arthematic Progression तो सीखेंगे ही, प्लस एक GP होता है, Geometric Progression वो भी सीखेंगे तो ये दोनों topic आज हमें यहाँ पर cover करना है, तो आईए, शुरू करते हैं चलिए, शुरू करते हैं, 9.1 में, जैसे देखिए बच्चो, आपको question number, अगर मैं बोलूँ बच्चो, sequence and series, sequence क्या है, कि भाई, कोई series आपको दी गई है, उसका sequence किस तरह का है जैसे, मान लीजे आपको एक sequence दी गई है, ये, एक sequence दिया है आपको जैसे, मान लीजे, ये दिया हुआ है, 10, 12, 15, 20, 20, और उसके बाद 27, उसके बाद आपका मान लीजे, 27 के बाद ले ले लेते हैं, 38, इस तरीके से, तो बताईए, ये, ये आपको एक series दे दी गई है, तो बताईए, इसके sequence क्या है, ये आपको क्या दिया गया है, ये आपको एक series दी गई है, और आपसे बूचा कि बताईए, इसका sequence क्या है, तो भाई, इसका sequence बता करते हैं, sequence बता करते हैं 2 3 5 7 11 तो हमें दिखने में कैसे लग रहे हैं यह हमें देखने में कैसे लग रहे हैं यह हमें देखने में लग रहे हैं बिल्कुल कैसे आभाज्य संग्य की तरह मतलब prime number की तरह तो यानि इनका जो sequence रहा वो prime number का gap रहा किसका gap रहा? प्राइम नंबर का gap रहा तो ठीक है? इस तरीके से जैसे एक और series ले सकते हम एक और series ले सकते हम series ले सकते हम जैसे 9, 13, 22 ठीक है? 22 के बाद क्या ले सकते है? 38 63 इस तरीके से तो हमने क्या देखा? बच्चो चार का gap 9 का gap 16 का gap 25 का gap तो हम क्या देख रहे हैं? इनका sequence क्या भई? N square इनका sequence क्या है? N square मतलब हर नंबर का square चल रहा है gap यानि पहले में 2 का square का gap अगले में 3 का square, 4 का square, 5 का square इस तरह 6 का square तो बच्चो यही सब चीजे होती है कि कोई series है और उनका sequence किस तरीके का है तो हम लोग पता है इन ही सारी चीजों से लगाते हैं ठीक है? तो इस बरकार के चीजों को बच्चो series sequence कहते हैं जब आप in future competitive exam की त्यारी करेंगे तो वहाँ पर यह number system के अंदर आप वो, sorry number analogy के अंदर आप यह पढ़ेंगे सारी चीजे ठीक है? चलिए तो इसी से related AP भी होता है और इसी से related GP भी होता है तो यह सारी चीजे हम पढ़ेंगे ठीक? देखें जैसे 9.1 के question number first का क्या रहा है कि माल लीजिया आपको AN AN का मतलब आपने 10th किलास में सीखा बच्चों के AN का मतलब होता है any term AN का मतलब क्या होता है? any term AN का मतलब क्या होता है? any term वैसे AN का मतलब बच्चों ने last term भी होता है ठीक है? लेकिन any term मैं बोलता हूँ इसे क्यों बोलता हूँ इसे any term? क्योंकि इसी के term में कोई भी value अगर put की जाए तो हम उस particular term को निकाल सकते हैं जैसे a n is equal to n n plus 2 दिया हुआ है अब मैंने इसको any term का नाम क्यों दिया क्योंकि इसने पूछा है कि भाई पहले 5 term का answer निकालो पहले 5 term निकालो पहले 5 terms निकालो तो ठीक है जी put करेंगे put n is equal to 1, 2, 3, 4 put करो तो जहाँ जहाँ पे n है वाँ वाँ पे 1 put करो तो यह जगा 1 into में 3 तो 3 देखो a1 क्या हो गया 3 तो निकाल क्या है a1 अब n is equal to 2 put करो तो भाई a2 n की जगा पे 2 तो 2 और 2, 4, 4, 2 जा 8 तो a2 कितना आगे 8 इसी तरह n is equal to 3 put करो तो a3 n की जगा पे 3 और यह 3 प्लस 2 तो कितना जाएगा 3 3 और 2, 5 और यह आगे 10 तो यहनि a3 कितना आगे 10 ठीक है अगला इसी तरीके से तो अरी 5 तरीक अब क्या है अब इसी तरह से a4 यानि n बड़ावर 4 पुट करो तो a4 यानि कि 4, 4, 4 प्लस 2 तो 4 और 2, 6, 6, 4, 24 ठीक है इसी तरह n5 यानि a5 तो 5, 5, 5 प्लस 2 तो 5 और 2 कितना होता है 7 और 7, 5, 35 इस तरीके से ठीक है बच्चो तो यह क्या है इसलिए मैं an को कहता हूँ any term कि कोई भी term निकालनी हो बस उस term की value पुट करो और आपके सामने वो term आ जाएगी ठीक है तो देखिए question number 9.1 का first गई था second भी हो जाएगा third भी हो जाएगा fourth भी हो जाएगा fifth मैं कराऊंगा sixth आपको करना है चलिए fifth देखते हैं fifth a n is equal to minus 1 की power n minus 1 और 5 की power n plus 1 ठीक है हाँ जी तो देखिए यहाँ भी let करेंगे n बराबर क्या होगा 1,2,3,4,5 अब क्या करेंगे n बराबर 1 पुट कीजिए तो हो जाएगा n 1 minus 1, 1 minus 1 5 की power 1 plus 1 हाँ भई, minus 1 1 में समन गया 0 5 की power 1 square भई, किसी power 0,1 होता है 5 का square 25 तो अंसर आगे 25 इस तरह a2 a2 minus 1 की power 2 minus 1 और 5 की power 2 plus 1 तो minus 1 2 में से 1 किया 1 5 की power 3 भई, minus 1 की power 1 होता है और यह 125 होता है answer minus 125 इसी तरह a3 n क्या पुट करोगे 3 तो n यहनिकि minus 1 3 minus 1 5 की power 3 plus 1 तो यह minus 1 की power 3 में से 1 गया 2 5 की बार 3 और 4 तो यह 1 हो गया और क्यों हो गया बच्चों यह 1 क्योंकि अगर किसी minus digit की power even हो किसी minus digit की power even हो तो किसमें बदल जाता है plus में और 5 की power 4 कितना होता भई 625 answer 625 ठीक है फिर इसे तरह ए 4 minus 1 की power 4 minus 1 4 plus 1 हां जी 4 में से 1 की बार 3 और यह 5 की बार 5 हां जी बताओ जल्दी minus 1 की power minus 1 की power 3 तो क्या होगा minus 1 क्योंकि जब minus का number की power odd होती है तो minus ही आता है और 5 की बार 5 कितना हो जाएगा भई और दुबारा और एक 31 की तो यानी 3125 तो minus 3125 इसी तरह ए 5 निकालना है अब को ठीक है चलिए कीजिए नोड़ो के बच्छो चलिए ठीक है को अब कर देगा अब कर देखो क्या बोला उसने कि ए एन की वैलू तो 4N-3 है तो A-17 निकालो और A-24 निकालो तो इसमें है क्या है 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 हाँ जी तो A-N यानी पहले A-17 निकालना है तो बस 17 का मतलब क्या है एन की जगावे 17 रग दो 17 चोकट सट माइनस 3 आंसर आगे 65 इस दरह A-24 निकालो तो 4N की जगावे 24 माइनस 3 चोबिस चोके कितना होता होता बच्चो यह होता 96 और माइनस 3 तो कितना आगे 93 खतम का नहीं है इसी तरह किसे टैंथ टैंथ भी निकाल सकते और टैंथ का अंसर ठीक है A-N बराबर N-2 N-3 और N-20 निकालना है तो बस बात खतम एन की जगा 20-20-2 20-3 अब यह 20-20 काट मत देना 18 और यह तेईस आंसर कि नहीं 360 बटा 23 अंसर आजाएगा ठीक किना जाएगा 360 बटा 23 ठीक है इसी तरह बच्चो कोशन नमबर 11 कोशन नमबर 11 देखो क्या दिया हुआ है किरा A1 की वैल्लू अगर 3 है तो A-N की वैल्लू अगर 3 A-N माइनस 1 प्लस 2 दे रखी है तो 5 टर्म्स निकालो 5 टर्म्स निकालो हाँ तो क्या दिक्कत है इसमें हाँ वैज एवन की वैल्लू यह है अब निकालो A2 की वैल्लू यानि N की जगह पर 2 रखो रखना वह यहां पर A2 3 A2-1 प्लस 2 A2 में से वन गया 1 2 3 A1 की वैल्लू कितनी है 3 प्लस 2 तीन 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 नो प्लस 2 और यह अंसर आगे 11 A2 की वैल्लू कितनी हागी 11 इसी तरह A3 निकालना है तो A3 कैसे निकालेंगे हाँ भई 3 A3-1 प्लस 2 3 A3 में से क्या 2 प्लस 2 3 A2 की वैल्लू कितनी है 11 प्लस 2 11 तीन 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 प्लस 2 और यह कितना हो गया 35 A4 3 A4-1 प्लस 2 A4 का मतलब A3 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 कितना 35 प्लस 2 35 तीन तीन कितना होता गया 90 और 105 प्लस 2 107 A5 A5 कितना गया 3 A5-1 प्लस 2 3 A4 प्लस 2 3 A4 कितना गया 107 प्लस 2 107 कितना गया 301 प्लस 2 323 इस तरीक से निकालना अंसर इतना नकली सा कोश्चन है मिल्कुल, असान सा ठीक है, तो ये से बच्चों इतना आता भी नहीं एक्जाम में, ठीक है बागी फॉर्मिल्टी एक तरगी करवाना, वहीं करवा रहा हूँ अज़ ये देख लो इसी में एक और कोश्चन कोश्चन नम्बर 13 तो वहा है कि बागी, a1 की value और a2 की value दोनों की value to है तो कहारा कि an क्या होगा अगर a1 की value ऐ, n –1 – 1 है, तो ठीक है जी देखो, a1 और a2 की value, 2 दहीं рखें तो a3 की value निकालो ना, a3 – 1 –1 इस इतनी है 2-4 की वैलो स्वाइन काल लो A 4-1-1 A4-1 3 होगा इस तरह A5 निकाल लो A5-1-1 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 करो छेशको नोट करो झाल चर्णिया नोट कर लिया आप सुरू करते हैं इसमें एपी क्या सुरू करते हैं एपी हां जी एपी सुरू कर रहे हैं देखिए बच्चो अरिज्थेमेटिक प्रोग्रेशन एपी क्या होता है एपी अच्छे से जानते हैं आप लोग क्या कि भाई एपी वो सीरीज है जिनके बीच का गैप बिलकुल सेम होता है जैसे फाइफ अगर आप देखें गौर से तो सब के बीच का गैप थ्री है ये गैप प्लस में है प्लस थ्री जोरू निये गैप प्लस थ्री में हो गैप माइनस में भी हो सकता है जैसे एपी बराबर 240, 235, 230, 225 इस तरीके से देख सकते हैं आप गैप माइनस फाइव है गैप प्लस में हो माइनस में हो इससे कोई फर्क नहीं पड़ता बस ये याद रखना गैप बराबर होना चाहिए चाहिए प्लस का गैप हो चाहिए माइनस का गैप हो बराबर होना चाहिए वही क्या क्या लाता है AP क्या क्या लाता बच्छो AP अब कोई भी AP बनाने का जो तरीका होता है वो दो तरीकों से बनता है एक सबसे आगे की term जिसे हम लोग first term कहते हैं जिसे A1 से denote करते हैं किसे denote करते हैं A1 से second term को A2, third term को A3, fourth term को A4, fifth term को A5, sixth term को A6, last term last term को denote करते हैं A1 से, last term को किसे denote करते हैं A1 से, जब नहीं A1 से करें T1 से भी कर सकते हो, L से भी कर सकते हो तो ये होता है आपका last term, क्या होता है last term, A1 भी हो सकता है, T1 भी हो सकता है, L भी हो सकता है, तीनों में से कुछ भी apply कर सकते हैं ठीक है अब जब इसी AP को हमें open करना पड़ जाए open करके लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे AP बच्चो दो चीजों से मिलके बनती है कैसे एक तो जो इसका first time है वो तो रहे गई उपर से इनका gap तो बच्चो इनके gap को कहते है common difference इनके gap को क्या बोलते है common difference तो देखो A1 को खोलोगे A बनेगा comma जबकि A2 को खोलोगे तो A plus D बनेगा A3 को खोलोगे A plus में 2D बनेगा A4 को खोलोगे A plus में 3D बनेगा A5 को खोलोगे A plus 4D और A6 को खोलोगे A plus कितना भई? 5D ठीक है? इस तरीके से इसे open किया जाता है अब जैसे कि मैंने बताया है जो सबसे आगे होता है A A का मतलब होता है first term और जो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे है D, D का मतलब होता है common difference common difference का मतलब क्या है बच्चों यहाँ पे common difference का मतलब है कि इनके बीच में gap बढ़ता चला जा रहा है इनके बीच में क्या बढ़ता चला जा रहा है gap बढ़ता चला जा रहा है इनके बीच में क्या बढ़ता चला जा जा रहा है gap कैसे यहाँ पहले एक भी D नहीं था फिर एक D आया फिर एक अगला D आया फिर एक अगला D आया तो हम इसको कैसे करेंगे भाई आगे देखो तो यह हो गया e-p इस धरीके से यह आपका last term तक और यह आपका common difference वगभा इस थरीके से अच्छा अब आगे सुरू करते हैं कैसे करेंगे बच्हो चैसे सुरू करेंगे यहां से हम लोग अब terms के दिशाथ साथ खेलना शुरू करेंगे जैसे माल लीजिए बच्चो आपको बोला गया जैसे माल लीजिए आपको बोला गया क्या बोला गया बच्चो कि आपको 30th term निकालना है क्या बोला गया आपको 30th term निकालना है 30th term तो बैट 30th term का मतलब हो गया A30 30th term का मतलब क्या हो गया A30 और बच्चो A30 को जब आप open करके लिखेंगे तो कैसे आप देख सकते हैं जब 1st term था तो A था जब 2nd term था तो A कम D था यानि था 2 लेकिन 1D था जब A3 था तो 2D था A4 था तो 3D था A5 था तो 4D था A6 है तो 5D मतलब जितने नमबर का term रहेगा उससे A कम D लेना है उससे क्या लेना है A कम D तो अगर 30th term था तो आप इसे लिखेंगे A प्लस में 29D यानि एक चम था अगर आपसे 59th term था था आप क्या बोलेंगे A प्लस 58D अगर आपसे क्या बोला प्लस में 17D, यानि बच्चो जोन से भी नमबर का टर्म आप से बोला जाए, AP में, AP में जोन से भी नमबर का टर्म बोला जाएगा, उसमें आप A कम D ले लेंगे, क्या ले लेंगे? A कम D ले लेंगे, इसी तरह जब आप इसको ओपन करते वे जा रहे हैं, तो आपने क्या देखा कि A कम D ले रहे हैं, तो जब A N को खोलोगे, A N को उपन करोगे, तो क्या बनेगा बच्चो? A प्लस में N माइनस 1D, मतलब A N का फॉर्मूला आपके लिए क्या बन गया बच्चो? AN का formula आपके लिए बन गया A plus में N minus 1D यानि जितने नंबर की term उससे A कम D तो देख रहे हो जितने नंबर का term उससे A कम D कोई दिक्कत किसी बच्चे को कोई भी पर रिशानी नहीं न, नोट कीजिए पर चूचे को कीजिए झाल कि चलिए इसके आगे कहने शुरू करते हैं तो आपने हर टम का देख लिया हिसाब किताब अब आगे अब है वाई सम आफ एपी एनि सम अफ टर्म्स सम आफ टर्म्स इन एपी एपी के पदों का योग ठीक है बई तो कैसे होगा बच्चो एस एन से डिनोट किया जाता है इसे किसे डिनोट किया जाता बच्चो एस एन से और यह बन जाता आपका एन अपॉन टू 2A प्लस N माइनस 1D यह फॉर्मूला होता है ठेक है एक फॉर्मूला और होता है N अपॉन 2 A प्लस में An क्या होता है A प्लस में An कोई दिक्कत ठेक है यहां तक पलले पड़गी An की जगें पर L, TN कुछ भी पूट कर सकते हो आप ठीक है तो यह होता है sum का formula मतलब जो ap को add करने लगते हैं अच्छा बच्चो एक बात याद रखना an निकालने का मैंने तुम्हें एक formula तो बता दिया an निकालने का एक formula और भी है क्या an निकालने का formula यह है sn-sn-1 एक यह भी formula होता है साथ इसके जुरूत पढ़ेगी है नहीं पढ़ेगी वह हम questions की according देख लेंगे वैसे जुरूत पढ़ेगी नहीं आपको अगर जुरूत पढ़ेगी तो यह वाला formula याद रखना इसका use करना सिखाऊंगा मैं वैसे आप लोगों ने 10 में से बहुत अच्छ अब है आपके पास अर्थमेटिक मीन अब कौन सा टॉपिक शुरू करूंगा कि अर्थमेटिक मीन ठीक है बच्छो तो अगर आपसे पूछा जाए कि अर्थमेटिक कि मीन ऑफ टू नंबर्स बच्छो दो नंबर का अर्थमेटिक मीन क्या होता है तो A M दो नंबर कौन कौन से A और B A और B का अर्थमेटिक मीन निकालना तो कैसे निकालेंगे A प्लस B अपॉन टू यह होता है दो नंबर के पीज का अर्थमेटिक मीन किसी भी दो नंबर का arithmetic mean क्या होता बच्छो A प्लस B अपॉन में 2 क्या होता है A प्लस B अपॉन में 2 ये होता है arithmetic mean का formula ठीक है चलिए अब A के करके इसके questions को cover करना शुरू करते है हमने AP के सारे formula पढ़ लिए अब हमें सिर्फ इसके नुमेरिकल पर ध्यान देगा है जैसे नुमेरिकल नंबर माल लीजिए फिर्स्ट केरा find the sum of odd integers from one to two thousand one चलिए भी the AP of odd integers from 1 to two thousand one एक से लेके दो जारे तक ठीक है तो लीजिए भाई एपी बनाते हैं तो पहला नंबर तो क्या होगा वन क्यों भाई वन क्योंकि फ्रॉम लिखा हुआ है अगर बिट्वीन लिखा होता तो हम वन को इंकलूड कर नहीं करते हैं लेकिन फ्रॉम लिखा बाद तो इसलिए वन से इंकलूड करेंगे तो वन के बाद थ्री थ्री के बाद फाइव फाइव के बाद क्या होगा वई seven किस दरह डैट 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 डैस लास्ट में क्या आएगा वई two thousand one क्या आएगा two thousand one अब आपको क्या बनाना है इसका सम निकालना है तो सम निकालने के लिए जो फॉर्मूला होता है वो होता है s n is equal to n upon two two a plus n minus one d या s n बराबर n upon two a plus में a n यह होता है ठीक है यह होता है यह अभे देखो कि हाझ जी तो अब देखो हमें किस-kिस की जुरूत है n की जूरूत है एगर मैं फर्स्ट म की बात करूं अच्छो फर्स्ट मतलब ए वो तो में दिया हुआ है वन लुव में दिया हुआ हां जी बच्चो हां जी तो फर्स्टम तो आगे है वन ठीक है यह तो मिलिगा है एन भी हमारे पास है लाश्टम लाश्टम भी हमारे पास है एन कितना दिया हुए 2001 अच्छा D निकाल लेते हैं common difference इसकी जुरुत पड़ेगी यह निकाल लेते हैं D और D कैसे निकलता बच्चो याद होगा आपको आगे वाली टम में से पीछे वाली टम माइनस करके मतलब A2 माइनस A1 A2 कितना है 3 A1 कितना 1 तो 2 D की वैलू कितना आगी 2 Now अब मुझे N की वैलू निकाल ली है और N की वैलू सबसे अच्छा A N से निकलती है Now A N प्लस A N माइनस 1 D यह फॉर्मुला हमने अभी अभी पड़ा था ठीक है बच्चो तो बताइए A N की वैलू कितनी थी 2001 A की वैलू कितनी थी 1 N माइनस ज़रा के माइनस का 1 अब कोई भी बच्चा ऐसे नहीं करेगा 1 से 1 कर दिया आंसर 200 ठीक है इस तरह की खतरनाक mathematics कोई नहीं पड़ेगा ठीक है बई तो देखो 2000 एक मेंसे 1 माइनस होगा तो 2000 आएगा ठीक है कुछ मान अनुभव थे जिन्होंने ऐसा पिछले साल कर भी रखा है तो बच्चो यह 2 यहां multiply कर रहा है इधर आके क्या करेगा divide और ऐसा भी नहीं करना कि 2 से 2 काट दिया 3 0 ठीक है तो इतना भी तगड़ा खेल नहीं खेलना है तो 2 से 2000 को काटेंगे तो क्या बच्चो 1000 और n की value आपके सामने आएगी 1000 बराबर n-1 और minus 1 यहां पर आके क्या हो जाएगा प्लस 1 तो n is equal to 1001 n is equal to 1001 अब n आ गया नाओ सम निकालना है सम उफ एपी हाँ जी तो sn बराबर n upon 2 a plus में a n वहीं मैं यह वाला फॉर्मल लगाऊंगा क्यों लगाऊंगा क्योंकि मेरे पास n भी है a b है और a n भी है a n कितना 2001 हाँ जी तो 1001 upon 2 into 2002 cancel out 1001 का whole square यह answer है बच्चो ठीक है कि नोट कीजिए अब देखो यहां होगे है कुश्चन नमर सेकेंड देखेंगे अब हाँ बच्चन नमर सेकेंड देखेंगे तो क्या है find the sum of all natural number lie between 100 to 1000 which are multiple of 5 बस भाई ठीक है the AP of multiple of 5 which is between 100 to 100 and 1000 ठीक है एक एक AP बनाना बच्चो 5 के multiple का जो 100 से 1000 के बीच में तो 100 से 1000 के बीच मतलब between लग गया तो इन दोनों को include नहीं करेंगे तो 100 के बाद कोन आएगा 105 110 115 और 1000 से पहले क्या आएगा 995 ठीक है तो बस इसका हमें क्या निकालना है सम निकालना है तो मुझे नहीं लगता कुछ करने की जोता है first sum मतलब A होता है एक सबाब D 55 का gap है पर AN 995 है तो N निकालो और SN निकालो सेम कोश्चन अभी करवाया मैंने तो निकालो ना एन 995 और AN होता क्या है A प्लस में N माइनस 1 D A की वेल्लू कितनी है 105 N माइनस 1 D कितना है 5 995 प्लस का 105 माँ जाके माइनस का होता 550 का 9 8 और यह 5 इदर मंटिप्लाई कर रहा है इदरा कि क्या करेगा बच्छो डिवाइड Cancel out 178 N माइनस 1 178 माइनस का 1 हो आ जाके प्लस 179 हो जाएगा जब N आ गया तो SN भी आ जाएगा SN कितना है 179 अपॉन 2 A कितना है 105 A N कितना है 995 तो 179 अपॉन 2 0 और 1 0 1 11 काट देंगे 500 तो बस मंटिप्लाई कर तो यह कोशन आप घर से ट्राइए करेंगे ठीक है यह कोशन आप घर से ट्राइए कीजेगा ठीक आज की किलास में यहीं over कर रहा हूं next class में इससे आगे कोशन करवाऊंगा और बहुत सारे important question है ठीक है तो यह जो एक जो हमारा कार्मा है वह सुरू हो चुका है तो 9.1 खतम करा चुका हो 9.2 के दो कोशन हो गए है next class में हम लोग 9.2 को तो चलिए तो चलिए आज की ग्लास यहीं खतम करते हैं